Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. तो आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी वे में हम वेट लॉस कैसे कर सकते हैं, वो भी घर के ही सामान से, वो बताऊंगी। तो आप घर के ही बिल्कुल जो किचन में सामान होता है ना, उसी से बहुत ही आसान तरीके से आप अपना वज़न कम कर सकते हो और बहुत ही ईजी तरीके से जितना भी एक्स्ट्रा वेट है ना, आप उसको बिल्कुल ख़त्म कर सकते हो। ये अगर आपने ड्रिंक इसको पी लिया ना तो आपको ना असर बहुत ही जल्दी दिखने के लिए मिल जाएंगे और इस ड्रिंक को पीते ही आपका वेट तो लॉस होगा ही, साथ साथ में कई शरीर की बीमारियाँ भी ख़त्म हो जाएंगी। और इस ड्रिंक को पीने के बाद अब बहुत ही ईजी तरीके से, बहुत ही क्विकली आप अपना वज़न कम कर सकते हो और जितना भी शरीर में एक्स्ट्रा चर्बी और फैट होता है ना, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा जड़ से। तो आपको ना कोई भी ऐसी कोई भी आपको भारी एक्सरसाइज की ज़रूरत नहीं है, जिम जाने की ज़रूरत नहीं है, बिना जिम जाए भी आप वेट बिल्कुल लॉस कर सकते हो। क्योंकि क्या होता है ना, अगर आप जिम जाते हो तो तब तो वेट बिल्कुल कम हो जाता है, बट अगर आपने जिम जाना एक दो महीने भी छोड़ दिया ना तो वही वेट गेन वापस होना स्टार्ट हो जाता है। बट इस ड्रिंक को आप पियोगे ना तो आपको कोई जिम जाने की भी ज़रूरत नहीं है और आपका ना वेट बिल्कुल गेन नहीं होगा अगर आपने इस ड्रिंक को रेगुलर पिया तो, रेगुलर कंज्यूम किया तो। और ये बहुत ही आसान तरीके से आप घर के ही सामान से बना के तैयार कर सकते हो। तो एक बार इस तरीके से ये ड्रिंक बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ईजी तरीके से आप अपना वज़न कम कर लोगे। तो ड्रिंक बनाने के लिए आप ये देख सकते हो, केवल मैंने दो इंग्रेडिएंट लिए हैं। ये बिल्कुल आसान तरीके से किचन में ही मिल जाते हैं। ये किचन का ही ऐसा सामान है जो आसानी से किचन में मिल ही जाता है। तो ये देख सकते हो, सबसे पहले तो मैंने दालचीनी ले लिया और ये नींबू ले लिया। ये दोनों ऐसी चीज़ें हैं जो घर में आसान तरीके से मिल ही जाती हैं और इससे ना आप बहुत ही आसान तरीके से वज़न भी कम कर सकते हो। और जो दालचीनी हमारी आज मैं मेन इंग्रेडिएंट यही होने वाला है, तो ये ना वेट लॉस के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है और ये साइंटिफिकली भी ना वेट लॉस के लिए बहुत ही मददगार मानी जाती है। तो आज मैं आपको ये दोनों चीज़ों से वज़न कम कैसे कर सकते हैं वो भी घर में ही, वो बताऊंगी। तो आप सबसे पहले तो देख सकते हो मैंने नींबू ले लिया। नींबू सभी को पता है वज़न कम करने के लिए बहुत ही अच्छा स्रोत होता है, बहुत ही अच्छा सोर्स माना जाता है नींबू। और नींबू ना कई बीमारियां भी ख़त्म करता है और साथ साथ में ना हमारी जितनी भी शरीर में वेस्टेज होता है ना, उसको भी निकालने में मदद करता है नींबू। तो नींबू से वज़न तो बहुत ही आसान तरीके से कम होता है। कुछ लोग ऐसा भी बोलते हैं गर्म पानी में नींबू नींबू पीने से, नींबू डालकर पीने से भी बहुत ही ईजी तरीके से वज़न कम होता है। बट आपने इस तरीके से ये ड्रिंक के साथ एक बार नींबू यूज़ कर लिया ना तो बहुत ही इफ़ेक्टिव और जल्दी जल्दी आपका वेट बिल्कुल कम होने लग जाएगा। तो ये मैंने सबसे पहले नींबू ले लिया, ये दालचीनी ले लिया। दालचीनी के कई फ़ायदे होते हैं, ये हमारी बॉडी के लिए भी बहुत ही हेल्दी होती है और साथ साथ में वज़न कम करने के लिए भी बहुत ही ज़्यादा उपयोगी मानी जाती है ये। तो मैं आपको पूरे जितने भी फ़ायदे और नुकसान होते हैं ना नींबू और दालचीनी के, पूरे डिस्क्रिप्शन में लिख कर बता दूँगी, जानकारी दे दूँगी, तो वहाँ पे जाके आप पढ़ सकते हो। और मैं आपको बता देती हूँ, इस ड्रिंक को ना एटीन प्लस लोग कंज्यूम कर सकते हैं, एटीन के नीचे वाले एज के लोग नहीं इसको पी सकते। मैं आपको अभी बता देती हूँ, एटीन प्लस होता ही एक ही ना, बहुत ही अच्छे तरीके से बॉडी में ये काम करती है। और अगर आप एटीन प्लस हो तभी इस ड्रिंक को आप कंज्यूम करो, पियो। तो इस तरीके से सबसे पहले दालचीनी आप देख सकते हो मैंने इस तरीके से ले लिया है। तो ये मैंने जो एक कटोरी दालचीनी लिया ना, वो डेढ़ दो महीने चल जाएगी और आपका ना बिल्कुल वज़न कम हो जाएगा इतनी ही दालचीनी से। और ये मैंने आधा कटा हुआ नींबू ले लिया इस तरीके से। दो, दोनों ही चीज़ों की हम बहुत ही आसान तरीके से आपको ड्रिंक बनाना बताएंगे।
और इस ड्रिंक को आपने पी लिया ना तो सर्दियों में ना ये इसकी जो दालचीनी होती है ना उसकी तो थोड़ी तासीर गर्म रहती है, तो बहुत ही आसान तरीके से शरीर को भी गर्म रखने में मदद करेगी। और इस ड्रिंक को पीने से ना आपकी जो भी खांसी ज़ुकाम जो भी कफ जमा होता है ना गले में वो भी बिल्कुल निकल जाएगा। तो मैं इस तरह इस टाइम ना दो ग्लास बना रही हूँ ड्रिंक, तो ये मैंने दो ग्लास से थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी ले लिया क्योंकि हम उकालेंगे भी पानी को, तो वो बिल्कुल आप देख सकते हो इस तरीके से ना उबलेगा तो पानी कम भी हो जाएगा, बट मैं दो ग्लास बना रही हूँ इसलिए मैंने ढाई ग्लास के लगभग पानी लिया है। तो इसमें दालचीनी के इस तरीके से टुकड़े कर कर आपको डाल देने हैं। तो इस तरीके से ना ये मैंने तीन से चार दालचीनी के टुकड़े इस तरीके से करके इसमें डाल दिए हैं पानी में। तो इस तरीके से पानी में अगर आप इसको ओवरनाइट के लिए रखोगे ना तो और भी फ़ायदा करेगी, बट अभी मैं बिल्कुल इंस्टेंट वे में बना रही हूँ, इसीलिए मैंने अदरक के टुकड़े ले लिए। अदरक के टुकड़े, अदरक जो होती है ना खून साफ़ करने के लिए बहुत ही मददगार होती है, खून पतला करने में मददगार होती है। जिसका थोड़ा गाढ़ा खून होता है ना वो अदरक ज़्यादा कंज्यूम करना चाहिए उसको, क्योंकि अदरक ना खून पतला करने में बहुत ही ज़्यादा मददगार होती है और इस साथ साथ में वज़न भी कम करती है। तो इसीलिए ना मैंने इस तरीके से इसमें अदरक के टुकड़े डाल दिए तीन से चार कटे हुए। और अब इसमें लास्ट में हम डालेंगे जीरा। तो जीरा भी ना आपको पता है बॉडी के लिए, वेट लॉस के लिए बहुत ही मददगार होता है और मैंने कई video में जीरा आपको बता रखा है, क्योंकि जीरा एक ऐसी चीज़ है जिसको साइंटिस्ट ने भी मान रखा है कि इससे वेट लॉस बहुत ही आसान तरीके से होता है। और कई रिसर्च में पाया गया है कि जीरा में कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जो हमारे वेट लॉस के लिए बहुत ज़्यादा मददगार होते हैं। तो इस तरीके से मैंने जीरा चुटकी भर डाला था। जीरा भी आपको ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लेना है, क्योंकि आप जब भी कोई भी ड्रिंक बनाओ तो ना और कोई भी चीज़ डालो तो आप बिल्कुल लिमिटेड वे में डालो, दवाई के रूप में आपको इसको यूज़ करना है, क्योंकि ये ना बॉडी में गर्मी भी करती है जाके, क्योंकि दालचीनी की भी तासीर गर्म होती है और जीरे की भी तासीर गर्म होती है। तो अब इसको ना दस मिनट के लिए उकाल लेना है मीडियम फ्लेम पे आपको पानी को। और अगर आप इसको अच्छी तरीके से उकालोगे ना तो ये बिल्कुल इसका कलर ना बिल्कुल चेंज हो जाएगा, बिल्कुल येलो कलर में ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो दस मिनट तक मैंने अच्छे तरीके से इसको पका लिया था। तो अब इसमें ना नींबू का रस डाल देंगे हम, और मैंने थोड़ा इसको गुनगुना कर लिया है पानी को, ज़्यादा गर्म पानी का भी यूज़ नहीं करना है आपको। तो इस तरीके से आधा नींबू इसमें डाल लेंगे और थोड़ा सा जैसे हम गुनगुना पानी पीते हैं ना नॉर्मली, वैसे इसको बिल्कुल आपको थोड़ा ठंडा कर लेना और फिर इसको छान कर यूज़ करना है। तो इसको ना आपको दो टाइम पीना है, मैं आपको बता देती हूँ अभी। एक तो सुबह आपको पीना है और एक शाम को पीना है आपको। और अगर आपको जल्दी रिज़ल्ट चाहिए तो आप इसको तीन टाइम पी सकते हो, खाना खाने से आधा घंटा पहले पी सकते हो। और इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको इसको पीने के बाद सुबह सुबह तो ना पीने के बाद आपको एक्सरसाइज करनी है पंद्रह से बीस मिनट के लगभग, और ना वॉकिंग करनी है आधे घंटे तक। अगर आप बाहर नहीं जाते हो तो आप ना घर में रू-, एक रूम से दूसरे रूम में दस से पंद्रह राउंड लगा सकते हो, या सीढ़ियों में आप दस से ऊपर नीचे चक्कर लगा सकते हो। और फिर शाम को भी आपको आधे घंटे वॉकिंग करनी है। और ना dieting में तो आपको कुछ नहीं करना है ज़्यादा, केवल आपको मीठे पे थोड़ा सा कम कंट्रोल करना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको कम खाना है मीठा।
तो तभी ये ड्रिंक काम में आएगी, क्योंकि होता है कि कुछ लोग ड्रिंक के भरोसे रह जाते हैं, बट इस तरीके से ना आपको मीठे पे थोड़ा कंट्रोल करना ही पड़ेगा। और थोड़ा सा आपको ना बिल्कुल थोड़ा सा आपको एक्सरसाइज करनी है 10 से 15 मिनट, कोई ज़्यादा आपको भारी वर्कआउट करने की ज़रूरत नहीं है, जिम जाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही ईजी तरीके से सुबह शाम आपको आधा घंटा वॉकिंग करनी है और 15 मिनट आपको एक्सरसाइज करनी है। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, thank you.